हेलो बच्चों, let's see this question and here this question say what is coalition government, why the prime minister of coalition government can not take decision as he like. Question आपसे बोल रहा है कि Coalition Government क्या होती है और क्यों Coalition Government के प्राइम मिनिस्टर वो सभी डिसीजन नहीं ले सकते हैं जो उन्हें पसंद होते हैं। इस क्वेश्चन को ऐसे भी पूछ सकते हैं, write any theory constraint on the power of the prime minister of a coalition government, यानी कि जो Coalition Government के प्राइम मिनिस्टर होते हैं उनकी पावर्स के ऊपर कौन-कौन से कॉन्स्टेंट होते हैं, कौन-कौन सी बाधाएँ होती हैं वो बताइए। नेक्स्ट है what is the coalition government. Coalition government क्या होती है, mention any two limitation of the coalition government, और Coalition Government की कोई दो लिमिटेशन बताइएगा। तो हम इसको देखते हुए मैं अपना आंसर लिखेंगे। क्वेश्चन का की कॉन्सेप्ट है Coalition Government क्या होता है, देखिए डेफिनेशन ये रही। The coalition government is a type of government where two or more political parties join together in assembly to form the government. इसमें क्या होता है, देखो मान लीजिए कि पार्लियामेंट के इलेक्शन होते हैं, लोकसभा के इलेक्शन होते हैं, और अब क्या लोकसभा के इलेक्शन के थ्रू क्या किनको चुना जाता है, प्राइम मिनिस्टर को चुना जाता है। अब ये आप इमेजिन करें कि लोकसभा के जो इलेक्शन हुए हैं उसमें किसी भी एक पार्टी को मेजोरिटी में वोट नहीं मिले हैं, बहुमत नहीं मिल पाया है, तो अब ऐसे में क्या होगा, अब ऐसे में दो या दो से ज़्यादा पार्टियाँ मिलकर अपना एक कोएलिशन बनाएँगी, अपना एक ग्रुप बनाएँगी, गठबंधन बनाएँगी और फिर वो तीनों चारों पार्टियाँ मिलकर अपनी सरकार बनाएँगी। तो ऐसे में जो प्राइम मिनिस्टर बनते हैं वो उस पार्टी के बनते हैं जिसको उस गठबंधन की सरकार में भी या उन दो तीन पार्टी में भी सबसे ज़्यादा जिसको वोट मिले होते हैं, ज़्यादातर वही आपके प्राइम मिनिस्टर बनते हैं। लेकिन अब इसकी लिमिटेशन है। Coalition Government को बोलते हैं गठबंधन की सरकार, जिसमें अलग-अलग ग्रुप अपना एक हाथ मिला लेते हैं और अपनी सरकार बनाते हैं। अब इसकी लिमिटेशन क्या है, there is always conflict with the government within the government due to the nonconsensus. अब देखो क्या होता है, जब मैंने आपको बताया कि दो तीन पार्टी की सरकार, दो तीन पार्टी मिलकर अपनी सरकार बनाती है, तो कोई भी जब डिसीजन लिया जा रहा होता है तो उन दोनों तीनों पार्टी से जिन्होंने मिलकर सरकार बनाई है उनसे बातचीत करनी पड़ती है। कोई भी डिसीजन ले रहे हैं तो आपको उनसे सलाह लेनी पड़ेगी। अब सलाह लेंगे तो कॉन्फ्लिक्ट तो होंगे ही होंगे, क्योंकि हो सकता है आपकी जो आइडियोलॉजी हो दूसरी सामने वाली पार्टी की वो आइडियोलॉजी ना हो, तो ऐसे में ना कॉन्फ्लिक्ट बहुत ज़्यादा होते हैं और कॉन्फ्लिक्ट होने की वजह से पावर जो है या जो आपकी डिसीजन जो है वो लेने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है, कॉन्फ्लिक्ट होते हैं, झगड़े होते हैं। नेक्स्ट है the decision take a lot of time as each party must agree uniformly. अब वही वाली बात है कि डिसएग्रीमेंट हो रहे हैं, डिस्प्यूट हो रहे हैं अलग-अलग पार्टीज के बीच में, तो सभी पार्टी को एक मत लाना बड़ा मुश्किल काम हो जाता है, तो डिसीजन लेने में ना बड़ा टाइम लग जाता है। तो ये कुछ Coalition Government की लिमिटेशन है। प्राइम मिनिस्टर अपनी मर्जी से कोई भी डिसीजन नहीं ले पाते हैं क्योंकि उन्हें बाकी की जो पार्टी हैं उनसे भी सलाह लेनी पड़ती है। तो यहाँ पर आपको इस क्वेश्चन का भी आंसर मिलेगा कि क्यों उन्हें दूसरों के क्यों प्राइम मिनिस्टर अपनी मर्जी का डिसीजन नहीं ले पाते हैं, क्योंकि Coalition Government में सरकारें मिलकर बनी होती तो सबसे सलाह मशवरा करना पड़ता है, सबसे डिसीजन लेने के टाइम पे सबसे बातचीत करनी पड़ती है, कंसेंसस लेना पड़ता है, इसलिए अपनी मर्जी का वो डिसीजन नहीं ले पाते हैं प्राइम मिनिस्टर जब वो चाहें। तो ये लिमिटेशन थी Coalition Government की। I hope you understand it well. Best of luck.